फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में और मैं हूं नितेश शर्मा। मैं आपको पढ़ाऊंगा इलेवंथ class की geography की ncert जो कि है फंडामेंटल ऑफ physical geography. आपको स्क्रीन पे एग्जाम्स के नाम दिख रहे हैं, ये uppsc, bpsc, uppsc, UP triple S C and EPFO। अगर आप इन एग्जाम्स की preparation कर रहे हैं और आपको बहुत ही अच्छे नोट्स चाहिए जिनमें सारा सिलेबस कवर किया गया हो तो ज्वाइन कीजिए हमारा ये पेड ग्रुप। और पेड ग्रुप ज्वाइन करने के लिए इन नंबर पर कॉल कीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है इन एग्जाम से रिलेटेड तो प्लीज़ इन नंबर्स पर कॉल कीजिए। और एक और महत्वपूर्ण सूचना, हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप है at study for civil services, ये भी जरूर जरूर ज्वाइन कीजिए क्योंकि यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आपको मिलती रहती है। तो चलिए आज का lecture हम स्टार्ट करते हैं। एक बार कंटेंट देख लेते हैं इलेवंथ की ncert के क्या क्या, क्या कंटेंट है। पहला यूनिट है geography एज डिसिप्लिन, दूसरी यूनिट है द अर्थ, तीसरी यूनिट है लैंडफॉर्म्स, चौथी यूनिट है क्लाइमेट आपका, पांचवी वाटर है एंड छठी यूनिट है लाइफ ऑन द अर्थ। ये सब हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए आज का हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं चैप्टर वन से। यूनिट वन है आपकी geography एज ए डिसिप्लिन। ये यूनिट डील करती है आपकी geography as an integrating discipline. Integrating का मतलब होता है एक दूसरे को साथ लाना। Geography आप geography हमारे बहुत सारे डिसिप्लिन को साथ लाती है, कंबाइन करती है, जोड़ती है। फिर geography is a science of spatial attribute. Spatial का मतलब है आपका स्पेस से, यानी कि रीजन से, एक जगह से। और जो स्पेशियल होता है वहां पे क्या होता है, where and why. Spatial attributes का मतलब होता है वेयर एंड वाई, कहाँ और क्यों वो चीज़ हो रही है। हमारे पास लैंड पे कुछ फीचर्स हैं तो वो फीचर्स कहाँ हैं और क्यों हैं, जैसे कि माउंटेन्स, रिवर्स वगैरह, ये कहाँ हैं और क्यों हैं, ये होता है हमारे पास स्पेशल एट्रीब्यूट्स। इनकी साइज, शेप और लोकेशन भी हम देखते हैं। फिर हमारे पास Branches ऑफ geography पढ़ेंगे और उसके बाद हम Importance ऑफ physical geography पढ़ेंगे। तो चलिए आज का फिर lecture हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट चैप्टर है आपका geography एज ए डिसिप्लिन। इसमें हम देखते हैं क्या क्या पढ़ना है। यहाँ देखिए, geography में हम पढ़ते हैं फिजिकल एनवायरनमेंट के बारे में। फिजिकल एनवायरनमेंट किसका? फिजिकल एनवायरनमेंट अर्थ का। और हम पढ़ते हैं इसमें ह्यूमन एक्टिविटीज के बारे में। Geography में हम पढ़ते हैं कि फिजिकल एनवायरनमेंट जो, जो है हमारे पास एनवायरनमेंट है और जो ह्यूमंस है हमारे पास, उनके बीच में क्या रिलेशन है, उनके बीच में क्या इंटरेक्टिव रिलेशनशिप है, ये हम पढ़ते हैं। हम इस अर्थ पे रहते हैं, we live on the surface of the earth, और जो हमारी लाइफ है वो affected by our surroundings in many ways. We depend on the resources to sustain ourselves in the surrounding areas. हम अपने सराउंडिंग एरियाज से फूड लेते हैं, वुड लेते हैं, मिनरल्स हैं हमारे पास यूज़ करते हैं, क्लोथ्स भी हम वहीं से बनाते हैं, कंस्ट्रक्शन मटेरियल हम रॉक से लेते हैं। तो जो भी हम इस अर्थ पे जी रहे हैं वो सब हम अर्थ के ही रिसोर्सेज यूज़ कर रहे हैं अपने आप को सस्टेन करने के लिए, यानी कि जीने के लिए। प्रिमिटिव सोसाइटीज हुआ करती थी पहले टाइम पे हमारे पास। Primitive societies subsisted on natural means of subsistence. इसमें क्या है कि जो हमारे पास पहले आदि मानव होते थे बहुत ही टाइम पहले, तो वो क्या होता था उनका, वो नेचुरल मीन्स पे ही अपना जीवन गुजार करते थे। यानी कि जैसे जो उनको एनिमल मिल जाता था उसको मार के खा लेते थे, जो भी उनको प्लांट्स मिलते थे खाने के लायक वो उनको खा लेते थे, फल फ्रूट वहां से उतार के प्लांट से खा लेते थे। उनके पास कुछ ऐसा नहीं था कि वो अनाज उगा पाए या कुछ भी ऐसे कर पाए, सिंपल अपना रॉक से फायर जलाते थे, केव्स में रहते थे। लेकिन with the passage of time we develop technologies. अभी टाइम के साथ साथ हमने टेक्नोलॉजीज डेवलप कर ली and starting producing our food using natural resources such as land, soil and water.
अब हमने अनाज पैदा पैदा करना स्टार्ट कर दिया है, घर बनाने स्टार्ट कर दिया, हम घरों में रहने लगे हैं, खाने की बहुत सारी चीज़ें हम प्रोसेस करते हैं with the help of technology. We adjusted our food habits with clothing, we adjusted our food habits and clothing according to the prevailing weather conditions. हमने अपना फूड हैबिट्स और क्लोथिंग एडजस्ट किया है। अगर कहीं सर्दी का मौसम होता है तो हम वहाँ गर्म कपड़े पहन लेते हैं, वुलन क्लोथ्स पहन लेते हैं, ये भी सब टेक्नोलॉजी से ही पॉसिबल हो पाया है। अगर हम का गर्मी का मौसम होता है तो हम कॉटन क्लोथ्स पहनते हैं, एसी यूज करते हैं। There are variations in the natural resources base. यहाँ बहुत अलग अलग जगह पे अलग अलग नेचुरल रिसोर्स के बेसिस है और वहाँ पे भी वेरिएशंस हैं। Technological development, adaptation and modification of physical environment, social organisations and cultural development. यहाँ देख रहे हैं हमारे पास टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हुई है, हमने एडेप्ट करना सीखा है एनवायरमेंट से कहीं जगह, और कहीं जगह हमने एनवायरमेंट को ही मॉडिफाई कर दिया है। बिल्डिंग्स बना लिए, घर बना दिए जो हमें बारिश से बचाते हैं, गर्मी से बचाते हैं, एसीज बनाए हैं जो हमें गर्मी से भी बचाते हैं। और ये सारी चीज़ें हम geography में पढ़ते हैं। यहाँ देखिए लास्ट पैराग्राफ में जो मैंने हाईलाइट किया हुआ है कि geography हमें सिखाती है, geography equips you to appreciate diversity and investigate into causes responsible for creating such variations over time and space. Geography हमें पढ़ाती है, geography हमें सिखाती है कि हमारे लैंड पे कितनी डाइवर्सिटी है और क्या कॉजेज हैं उस डाइवर्सिटी को क्रिएट करने के लिए, वो कितने टाइम पे क्रिएट हुई है ऐसी डाइवर्सिटी और कहाँ कहाँ रीजन्स पे ऐसी डाइवर्सिटी मिलती है। ये geography सब हमें सिखाती है और पढ़ाती है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन बनता है कि व्हाट इज geography, geography क्या है? तो यहाँ देखिए, earth surface is not uniform, earth surface कोई यूनिफॉर्म नहीं है। It has variations in the physical features. हमारे पास फिजिकल फीचर्स हैं, जैसे कि हमारे पास माउंटेन्स हैं, रिवर्स हैं, आपके डेजर्ट हैं, वेजिटेशन है सब जगह अलग अलग, और उनमें भी वेरिएशन है। कहीं कैसी माउंटेन्स है, कहीं कैसी माउंटेन्स है, कहीं अलग टाइप के फॉरेस्ट पाए जाते हैं, किसी जगह आपको डेसिडुअस फॉरेस्ट मिलता है, किसी जगह आपको एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलता है। कोई, कोई लैंड आपका सूटेबल है शुगर केन की कल्टीवेशन के लिए, कोई लैंड आपका सूटेबल है राइस की कल्टीवेशन के लिए। यहाँ देखिए माउंटेन्स है, हिल्स है, वैलीज है, plains, plateaus, ocean, lakes and deserts हैं। अगर आप अर्थ देखते हैं तो अर्थ आपकी दो पार्ट्स में डिवाइड होती है। पहला पार्ट आपका फिजिकल फीचर्स का बनता है, दूसरा पार्ट आपका ह्यूमन फीचर्स का बनता है। तो यहाँ देखिए there are variation in social and cultural features too, यानी कि ये जो हमारे पास ह्यूमन फीचर्स वाला दूसरा पार्ट बनता है, तो ह्यूमन फीचर्स में हमारा क्या आता है, सोशल एंड कल्चरल फीचर्स आते हैं। अब देखिए इनमें भी वेरिएशन है, कैसे कि बहुत से लोग हैं वो अलग अलग धर्म को मानने वाले हैं, अलग अलग लैंग्वेज बोलते हैं, अलग अलग खाना है, अलग अलग उनका पहनना है। तो ये अर्थ हमारे पास दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक फिजिकल और एक ह्यूमन, और उन दोनों में भी वेरिएशंस हैं। और जो ये हमारे पास वेरिएशंस हैं ये हमें हेल्प करती हैं। These variations provide a clue to understanding of the relationship between physical environment and social cultural features, कि हमारे पास जो नेचर है और ह्यूमन के बीच में क्या रिलेशन है, ये वेरिएशंस हमें वो अ, समझने में हेल्प करती हैं। देखिए एक बहुत ही पोएटिक, अ, सी लाइंस है आपके पास, ये वाला जो आपकी लाइंस है ये मैं समझाता हूँ। ये क्या कहती हैं, the physical environment has provided the stage on which human societies enacted the drama of their creative skills with the tools and techniques which they invented and evolved in the process of their cultural development. समझिए ये, आप किसी भी प्लेसेस पे जाते हैं, आप डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे जाएंगे तो आपको वहाँ डिफरेंट डिफरेंट कल्चर देखने को मिलेगा। वो किस, किसने बनाया है, वो ह्यू-, हम ह्यूमंस ने बनाया है, उनके डिफरेंट डिफरेंट स्किल्स ने, उनके दिमाग से बनाया है। आप अलग-अलग जगह जाते हैं, आपको अलग-अलग फेस्टिवल्स देखने को मिलेंगे, अलग-अलग फूड खाने को मिलेंगे, अलग-अलग लैंग्वेज सुनने को मिलेंगी, अलग-अलग रिलीजन आपको मिलेंगी। तो geography हमें ये सब समझने में हमारी हेल्प करती है।
और मैंने कहा था एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि geography क्या है, यहाँ पे हमें उसका आंसर मिलता है कि it can be said it can be said geography क्या है कि geography डिस्क्रिप्शन ऑफ अर्थ है। यहाँ देखिए ये डिस्क्रिप्शन ऑफ अर्थ कि हमारे अर्थ पे जो जो फीचर्स हैं, जो जो हमारे पास फिजिकल फीचर्स हैं, माउंटेन्स हैं, लैंड्स वगैरह हैं, या फिर जो जो भी हमारे पास सोशल एंड कल्चरल फीचर्स हैं, उन सब का डिस्क्रिप्शन हमारे पास geography कहलाता है। और ये जो geography was first coined by Eratosthenes, Eratosthenes था सबसे पहले जो geography जिसने वर्ड दिया था। Geography का मतलब क्या होता है, जियो का मतलब होता है आपका अर्थ एंड ग्राफोस का मतलब होता है आपका डिस्क्रिप्शन। देखिए अब इस, इस सबको आप साथ में लेके आते हैं तो इस सबसे आपको समझ में आता है कि geography means description of the earth. Geography as, यहाँ पे भी कहा गया geography as the description of the earth as the abode of human beings. Abode का मतलब होता है फ्रेंड्स घर, ये ह्यूमन बींग्स का घर है, आप अर्थ आपका ह्यूमन बींग्स का घर है, रहने की जगह है। हम देखते हैं अब कि geography के कितने डिसिप्लिन, geography में हम दो टाइप की साइंसेस पढ़ते हैं। पहली साइंसेस पढ़ते हैं हम natural sciences, यहाँ देखिए एक natural sciences, दूसरी साइंसेस पढ़ते हैं हम social sciences. Natural sciences के अंदर आता है हमारे पास जियोलॉजी आता है, पेडोलॉजी आता है, ओशनोग्राफी आता है, बॉटनी आता है। बॉटनी आपका क्या होता है फ्रेंड्स, बॉटनी आपका स्टडी ऑफ प्लांट्स होता है, जूलॉजी आपका स्टडी ऑफ एनिमल्स होता है, एंड मीटियोरोलॉजी आपका स्टडी ऑफ क्लाइमेट होता है। जियोलॉजी आपका study of landforms, pedology study of soil, oceanography आपका वाटर के बारे में हम पढ़ते हैं। फिर जो दूसरा डिसिप्लिन है हमारे geography के अंदर वो social sciences आता है, जैसे कि हम economics, history, sociology, political science and anthropology पढ़ते हैं। ये study different aspects of the earth surface. इन सब डिसिप्लिन्स को हम, ये जो दोनों डिसिप्लिन है natural science और social science के, इन सब डिसिप्लिन्स को पढ़ के हम समझते हैं, इनको इंटर रिलेट करते हैं और इनको डिसिप्लिन को कंबाइन करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं और समझते हैं कि geography क्या है, geography हमें क्या सिखाती है। यहाँ देखिए geography इन सबसे जो ये सारे सब्जेक्ट्स हैं इन सबसे डाटा उठाती है। Geography drives its data from database from the natural and social sciences और अटेम्प्ट करती है उनकी सिंथेसिस। उन सब डाटा को एक साथ लाके कंबाइन करके उनका इंटर रिलेशन दिखाने की कोशिश करती है। Geography हमें ये सब बताती है। हमने देखा है कि हमारे पास सरफेस पे जो अर्थ का सरफेस पे उस पर आपको वेरिएशंस मिलती हैं, variations over surface of the earth in its physical as well as cultural environment. Physical environment में भी आपको वेरिएशंस मिलेंगी, फीचर्स, फिजिकल फीचर्स में, और कल्चरल एनवायरनमेंट में भी आपको वेरिएशंस मिलेंगी, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया भी है। It was therefore logical to perceive geography as a study of areal differentiation. तो हमने geography को as a study of areal differentiation पढ़ा, और एरियल डिफरेंशिएशन समझ लीजिए क्या होता है। एरियल डिफरेंशिएशन कोई भी रीजन लेते हैं हम, कोई भी जगह लेते हैं, उसकी हम यूनिकनेस देख, यूनिकनेस देखते हैं और देखते हैं कि उसमें उस फीचर में, जहां उस रीजन में कोई भी फीचर है तो उस फीचर की क्या यूनिकनेस है। ये हम एरियल डिफरेंशिएशन में पढ़ते हैं। अलग अलग रीजन्स को पढ़ते हैं, वहां की यूनिकनेस देखते हैं, प्लस देखते हैं कि इन रीजन्स में क्या क्या वेरिएशन है। अब यहाँ देखिए geographers do not study only the variations in the phenomena over the earth surface but also study the associations with other factors which cause these variations. हम खाली ये वेरिएशंस नहीं पढ़ते हैं geography में, और बट क्या पढ़ते हैं कि क्या फिनोमिना है जिसकी वजह से ये वेरिएशंस आई हैं उस अर्थ की सरफेस पे, हम ये भी यहाँ पढ़ते हैं। एक एग्जाम्पल देख लेते हैं हम कि क्रॉपिंग पैटर्न जो होता है हमारे पास, अगर हम एक रीजन में देखेंगे क्रॉपिंग पैटर्न, आप एक एग्जांपल ले लो कि हमने जम्मू कश्मीर में देखा वहाँ का क्रॉपिंग पैटर्न क्या है, वहाँ पे अलग क्लाइमेट है, अलग क्रॉप्स होंगी। ऐसे ही आप तमिलनाडु में ले लो, वहाँ पे भी अलग जगह होगी, रीजन अलग अलग हो गए और तमिलनाडु में अलग क्लाइमेट होगा, अलग आपका क्रॉपिंग पैटर्न होगा। तो यहाँ देखिए for example cropping pattern differs from region to region से डिफर करता है, बट दिस वेरिएशन जो है क्रॉपिंग पैटर्न में as a phenomena is related to variation in soil. जैसे कि जम्मू कश्मीर में आपको सॉइल अलग मिलेगा, क्लाइमेट अलग मिलेगा and demands in the market भी अलग मिलेंगी, capacity of the farmers to invest, technological inputs वगैरह, ये सारी चीज़ आपको अलग अलग मिलेंगी रीजन्स में। तो हम इसको एज अ वेरिएशन भी पढ़ते हैं और ये फिनोमिना ये कैसे कॉज होती है वेरिएशन हम वो भी पढ़ते हैं। ये देखिए ज्योग्राफर आपको खाली वेरिएशन ही नहीं पढ़ाता है, बट ये आपको पढ़ाता है explains the phenomena in the frame of cause and effect relationship, कि किसी चीज़ का कोई प्रोसेस है, उस प्रोसेस की वजह से क्या इफेक्ट होगा। जैसे कि हमारे पास माउंटेन्स बनती हैं, उन माउंटेन्स की वजह से क्या होगा कि एक साइड बारिश होगी नहीं होगी। ऐसा होता है ना, लीवर्ड साइड पे माउंटेन की बारिश होती है और लीवर्ड साइड पे बारिश नहीं होती और विंडवर्ड साइड पे बारिश होती है। तो वो माउंटेन क्या है, माउंटेन एक कॉज है और जो वो बारिश हो रही है वो क्या है, वो आपका इफेक्ट है। तो ज्योग्राफर हमारे पास कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप भी पढ़ाता है। यहाँ देखिए the geographical phenomena both the physical and human are not static but highly dominate highly dynamic. ये देखिए हाईली डायनामिक मतलब कि जो भी हमारे पास फिजिकल फिनोमिना है और ये ह्यूमन वाले फिनोमिना है, ह्यूमन वाले कौन से हैं, सोशल और कल्चरल फिनोमिनाज हैं आपके, ये आपके चेंज होते रहते हैं। कि आप एक एग्जांपल लीजिए कि आपकी जो माउंटेन्स हैं, अरावलीज पहले जो माउंटेन्स होती थी बहुत बड़ी बड़ी माउंटेन्स होती थी, लेकिन टाइम के साथ साथ वो चेंज हो गई है, उनकी हाइट कम हो गई क्योंकि उनका इरोजन हुआ है टाइम के साथ साथ। फिर आप ह्यूमन और सोशल और कल्चरल फीचर्स में भी देखिए, पहले आपका क्या होता था, पहले हम रहते थे गुफाओं में रहते थे, लेकिन आज हमने टेक्नो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की वजह से आज हम घरों में रह रहे हैं, आज हम एसी भी यूज़ कर रहे हैं। पहले हम वही नेचुरल एनवायरनमेंट में रहते थे, गर्मी में, सर्दी में, बारिश में, लेकिन आज हमने घर बना लिया उस सबसे बचने के लिए। तो टाइम के साथ साथ ये चेंज हो रहा है। पहले हम और कुछ रिलीजन मानते थे, लेकिन आज हमारे वही रिलीजन मानने का तरीका थोड़ा अलग हो गया है। तो ये टाइम के साथ साथ चेंज हो रहा है, इसलिए इसको डायनामिक बोला जाता है। और हम फिर geography को कैसे पढ़ते हैं, हम geography में नेचर को और ह्यूमन को एक साथ पढ़ते हैं और उसको इंटीग्रेट करके पढ़ते हैं, एक साथ लाके पढ़ते हैं। Geography thus is concerned with the study of nature and human interactions as an integrated whole. यहाँ देखिए human beings have come to terms with nature through adaptation and modification. ये मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया है कि ह्यूमन बींग्स जो अर्थ पे रह रहे हैं वो नेचर के साथ घुल मिल गए हैं थ्रू एडेप्टेशन, या तो उन्होंने नेचर को अपना लिया है, कहीं गर्मी है तो वो गर्मी में रहना सीख गए हैं, जैसे ही वहाँ क्रॉप्स उगती हैं तो वो खाना सीख गए हैं, कोस्टल एरियाज हैं तो वो सी फूड भी खा लेते हैं, और हमने कुछ मॉडिफाई भी कर दिया है। जहाँ गर्मियाँ हैं हमने एसी लगा लिए हैं, हमने पहाड़ों में भी रोड बना लिए हैं वहाँ जाने के लिए, हिली रीजन पे भी रहने के लिए हम टेरेस बना लेते हैं, क्रॉपिंग के लिए वहाँ पे हम टेरेस फार्मिंग करते हैं हिली रीजन पे, तो हमने मॉडिफाई भी कर लिया अपना एनवायरनमेंट। ये वाला पैराग्राफ पढ़िए जो हाईलाइट हुआ हुआ है, ये मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया। Present societies have modified their natural environment by inventing and using technology, जैसे कि एसी मैंने आपको बताया, रोड्स बनाया, मशीन्स के हेल्प से हम रोड्स बनाते हैं, बिल्डिंग्स बनाते हैं, and thus have expanded the horizon of their operation by appropriating and utilising the resources provided by the nature. और जो ये रिसोर्सेज हम प्रोवाइड करते हैं, नेचर हमें प्रोवाइड करता है, जैसे कि रॉक्स हैं, हम वो रॉक्स यूज करके टेम्पल्स बना रहे हैं, अपने लिए घर बना रहे हैं, बिल्डिंग्स बना रहे हैं, बिल्डिंग मटीरियल हमको मिलता है।
और इस टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की वजह से क्या हुआ है, हम जो क्या हुआ है कि we are able to loosen the shackles of our physical environment और the technology helped in reducing the harshness of labour, increase labour efficiency and provided leisure to human beings to attend to the higher needs of life. इस देखिए, इस टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट जो हुई है उसकी वजह से हमने जो फिजिकल एनवायरनमेंट में जो बाधाएं आती हैं उनके साथ जीना सीख लिया है। टेक्नोलॉजी की वजह से हम लेबर की हार्शनेस कम हो गई है, एफिशिएंसी बढ़ गई है लेबर की, हम लीजर एंजॉय कर सकते हैं, हम नेचर को, ह्यूमन बींग्स अपनी हायर नीड्स के लिए भी अटेन कर सकता है। And it also increased the scale of production and mobility of labour. Production भी हमारी बढ़ गई है और लेबर को हम एक से दूसरी जगह आसानी से लेके जा सकते हैं और विदाउट डिस्टेंस का ज़्यादा सोचे बिना। एक पोएट ने बहुत ही अच्छे तरीके से कुछ लाइंस लिखी हैं, ये लाइंस आप समझिए तो आपको समझ आएगा। यू क्रिएटेड दिस सॉइल, भगवान ने क्या सॉइल बनाया और ह्यूमन ने क्या कर दिया, I created the cup. You created this night, भगवान ने रात बनाई एंड पोएट कहता है आई क्रिएटेड द लैम्प, और हम इंसानों ने रात में देखने के लिए लैम्प बना लिया, अपना जीवन आसान कर लिया। You created wilderness, hilly terrains and deserts, भगवान ने हमें डेजर्ट दिए, हमें पहाड़ दिए, हमें वाइल्डरनेस दी और उस चीज़ों को आसान करने के लिए हमने क्या कर दिया, हमने फ्लावर बेड्स बना लिए, हमने गार्डन्स बना लिए, हमने वहाँ क्रॉप्स उगा ली, हमने हिली टेरेंस पे भी जाके भी टेरेस फार्मिंग कर ली, हमने वहाँ हिल्स में भी जाके अपने टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट से, अपने दिमाग से, मशीन से रोड्स बना लिए, वहाँ रहने की जगह बना ली है। ये देखिए जो आपको लास्ट में ये दिख रहा है, thus we now find humanized nature and naturalized human beings and geography studies this interactive relationship. Geography हमारा किस, कौन सा इंटरेक्टिव रिलेशनशिप स्टडी करती है? Geography में हम ह्यूमंस के बीच में और जो हमारा नेचर है उसके बीच में क्या इंटरेक्शन होती है, क्या रिलेशनशिप है, वो हम स्टडी करते हैं। और ये जो हमारे पास आपने यहाँ दो वर्ड्स देखे हैं, ह्यूमनाइज्ड नेचर और जो आपके नेचुरलाइज्ड ह्यूमन बींग्स है, इनका क्या मतलब है ये समझिए। क्यों कि ह्यूमंस ने अपने हिसाब से एनवायरमेंट को कन्वर्ट कर दिया है जैसा कि उनको चाहिए था। ह्यूमंस ने अपनी नीड्स के अकॉर्डिंग, जो उनकी नीड्स हैं उनके अकॉर्डिंग टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट से एनवायरनमेंट को कन्वर्ट कर दिया जिससे कि वो आसानी से जी पाए। इसे बोलते हैं humanized nature and naturalized human beings. ये देखिए friends, geography is a discipline is concern with three set of questions. तो geography है वो आपके तीन सेट ऑफ क्वेश्चंस से कंसर्न है। पहला क्वेश्चन क्या है आपका, व्हाट है। व्हाट का क्या मतलब है कि identification of patterns of natural and cultural features, कि जो हमारे पास नेचुरल और जो कल्चरल फीचर्स है, यानी कि जो ह्यूमन ने बनाया फीचर, सोशल और कल्चरल फीचर्स, वो हमारे पास क्या क्या है। व्हाट मतलब क्या कि हमारे पास पैटर्न्स जो नेचुरल फीचर्स बने हैं। एक बार आप ध्यान से सुनिए, नेचुरल फीचर्स का मतलब क्या है। जो हमारे पास फीचर्स है अर्थ पे, लैंड फॉर्म्स है, जैसे कि हमारे पास माउंटेन्स हो गई, डेजर्ट हो गए, प्लेटूज हो गए, हिल्स हो गए। मैंने आपको पहले ही बताया कि अर्थ के फीचर्स क्या हैं। तो ये फीचर जो हमारे पास फिजिकल फीचर्स हैं, ये नेचुरल फीचर्स हो गए, ये कहाँ कहाँ, ये क्या क्या हैं। और उसके बाद हमारे पास कुछ हमारे पास कल्चरल फीचर्स भी हैं ह्यूमन से रिलेटेड, वो क्या क्या हैं। दूसरा क्वेश्चन जो है हमारे पास वो पूछता है वेयर। वेयर मतलब कहाँ, कि जो ये हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन है इन नेचुरल और ह्यूमन कल्चरल फीचर्स की, ये हमारे पास अर्थ पे कहाँ कहाँ है, यानी कि माउंटेन्स कहाँ हैं, रोड्स कहाँ पे हैं, आप माउंटेन्स कहाँ पे हैं, रिवर्स कहाँ पे हैं आपके, और ये फॉरेस्ट है, कुछ वेजिटेशन है, ये आपके कहाँ कहाँ पे लोकेटेड है, और जो आपके कल्चरल फीचर्स हैं, जो ह्यूमन वाले फीचर्स हैं, वो भी आपके कहाँ कहाँ पे हैं। ये दो क्वेश्चन हैं आपके।
आपने जैसे सेकंड क्वेश्चन देखा था कि वेयर कहाँ कहाँ है, यहाँ देखिए एक बार और मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ कि आपको पता है कि हिली रीजन्स में हमारी कम पॉपुलेशन मिलती है आपको। हिली रीजन्स है वहाँ माउंटेन्स है, इस वजह से वहाँ कम पॉपुलेशन मिलती है। और उसके बाद क्या है, कोस्टल एरियाज पे आप प्लेन्स पे देखोगे वहाँ आपको ज़्यादा पॉपुलेशन मिलती है। ये हमें देखना है कहाँ कहाँ पे क्या क्या है, कौन से फीचर्स कहाँ कहाँ पे हैं। Taken together, both these questions take care of distributional and locational aspects of the natural cultural factor. ये हम इन दोनों क्वेश्चंस पे देखा हमने क्या और कहाँ कहाँ है, जो फीचर्स हैं हमारे पास नेचुरल फीचर्स हैं, उनकी डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ है, लोकेशन कहाँ कहाँ है, ये हमने यहाँ पे बस देखा नेचुरल और कल्चरल फीचर्स के बारे में। तो ये जो चीज़ें हैं हमारे पास, ये जो दो क्वेश्चन है हमारे पास, ये हमें खाली डिस्क्रिप्टिव geography के बारे में बताती हैं, ये हमारी geography को साइंटिफिक नहीं बनाती हैं। ये क्या बनाती है हमारी geography को? डिस्क्रिप्टिव geography. डिस्क्रिप्टिव geography का मतलब है कि जो जो पहले हमारे ज्योग्राफर्स ने देखा कि माउंटेन कहीं देखी, कहीं फॉरेस्ट कुछ देखे, कहीं पे रिवर देखी, कहीं पे आप उन्होंने हिल्स देखी, तो वहां वहां उन्होंने अपने नोट, नोट कर लिया कि यहाँ ये चीज़ है, यहाँ ये फीचर है, यहाँ ये ह्यूमन का कल्चरल फीचर है, यहाँ पे ये है, वो, वो उन्होंने नोट कर लिया और उसको कहते हैं डिस्क्रिप्टिव geography. लेकिन these two questions did not make geography a scientific discipline till the third question was added. Scientific geography हमारी कैसे बनेगी? अब जो फीचर्स हमने देखे हैं कि अलग-अलग रीजन्स में हमारे पास अलग-अलग फीचर्स हैं, ह्यूमन और नेचुरल फीचर्स हैं, वो रीजन्स वहां क्यों हैं? अगर ये क्यों का क्वेश्चन भी ऐड हो जाए इन दोनों क्वेश्चंस में तो हमारे geography साइंटिफिक डिसिप्लिन बन जाएगी। तो ये थर्ड क्वेश्चन जो आता है हमारे पास यहाँ आता है वाई, क्यों, क्यों जो ये देखो ये आपका क्यों क्या एक्सप्लेन करता है, एक्सप्लेनेशन देता है आपका, और द कॉजल रिलेशनशिप बताता है आपके between features and processes and phenomena. ये बताता है कि अगर कहीं माउंटेन है तो वहां माउंटेन क्यों बनी है, अगर कहीं कोई कल्चरल फीचर है तो वहां ऐसा क्यों है, प्लेन्स में अगर पॉपुलेशन रह रही है, ज्यादा पॉपुलेशन है तो प्लेन्स में ज्यादा पॉपुलेशन क्यों रहती है, हिली रीजन की जो टेरेन्स होती हैं वो आपकी डिफिकल्ट होती हैं, वहां रहना इतना आसान नहीं है, इस वजह से वहां पे कम पॉपुलेशन मिलती है। कोस्टल रीजन पे अगर पॉपुलेशन ज्यादा है तो क्यों है, कोस्टल रीजन पे आपको पता ही पॉपुलेशन इस वजह से ज्यादा होती है क्योंकि वहां पे जॉब्स बहुत सारी होती हैं, फिर वो सी से अपना घर बार चला लेते हैं। अब देखते हैं कहीं पे आपको जो फॉरेस्ट मिलते हैं वो डेसिडुअस फॉरेस्ट मिलते हैं, तो उसी रीजन में, पर्टिकुलर रीजन में डेसिडुअस फॉरेस्ट क्यों है, वो एक पर्टिकुलर क्लाइमेट की वजह से, लैटिट्यूड्स की वजह से, ऑल्टीट्यूड की वजह से मिलता है। आप कहीं देखते हैं कि किसी रीजन में आपको एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलते हैं और कोई फॉरेस्ट नहीं मिलता है, तो उसमें एवरग्रीन फॉरेस्ट क्यों है, क्योंकि वहाँ रेन अच्छी होती है, वहाँ पे ह्यूमिड क्लाइमेट होता है, अच्छा क्लाइमेट होता है। तो इस वजह से ये जो आपका लास्ट का क्वेश्चन होता है वाई क्यों एक्सप्लेन करता है, कॉजल रिलेशनशिप एक्सप्लेन करता है, और ये हमारे पास रिलेशनशिप एक्सप्लेन करता है कि नेचर और ह्यूमन में क्या रिलेशनशिप है, जो नेचुरल फीचर्स हैं आपके और ह्यूमन के जो फीचर्स हैं आपके, उन चीजों में भी क्या रिलेशन है, ये आपका थर्ड क्वेश्चन एक्सप्लेन करता है। और वाई आपका what and where के साथ इस geography को एक साइंटिफिक डिसिप्लिन बना देता है, जो कि पहले डिस्क्रिप्टिव geography थी, लेकिन अब वो क्या हो गया है, अब वो वाई के साथ साइंटिफिक डिसिप्लिन बन गई है। देखिए एक चीज और मैं आपको पढ़ा देता हूं यहाँ पे, कि जो जो हमारे पास geography है it also takes notes of associations and their interrelationships between the phenomena resulting from the dynamic interaction between human beings and the physical environment. जो हमारे पास ह्यूमन बींग्स और फिजिकल एनवायरनमेंट में जो इंटरेक्शन होती है वो डायनामिक होती है, यानी कि वो चेंज होती रहती है। पहले जो थी और जो अब है उसमें बहुत सारे चेंजेस होते हैं उस इंटरेक्शन के बीच में, ह्यूमंस एंड एनवायरनमेंट के बीच में। तो ये geography हमारे पास उसका नोट लेती है, उन एसोसिएशन का नोट लेती है और इन इंटर रिलेशनशिप्स को पढ़ती है जो कि हमारे पास उस फिनोमिना से कॉज होते हैं जो कि रिजल्ट करते हैं उन चेंजेस को। और वो चेंजेस किसमें होते हैं? ह्यूमंस की इंटरेक्शन में और उसकी फिजिकल एनवायरनमेंट की इंटरेक्शन में। जो हमें ये सब समझाती है। अब हम टॉपिक पढ़ते हैं geography as a integrating discipline. Integrating का मतलब मैंने आपको पहले ही बता दिया था चैप्टर की स्टार्टिंग में कि इंटीग्रेट मतलब ये सारे डिसिप्लिन को क्या करता है, एक साथ लाता है, उन्हें कंबाइन करता है और फिर हम उन्हें स्टडी करते हैं। Geography क्या करता है, अटेम्प्ट करता है स्पेशियल सिंथेसिस। स्पेशियल का मतलब मैंने आपको पहले बताया था वेयर एंड वाई, कि कोई चीज़ कहाँ है और क्यों है वहाँ पे और उसकी शेप क्या है, साइज क्या है, लोकेशन क्या है। तो ये उनको सबको एक साथ लाता है, इंटीग्रेट करता है। और हिस्ट्री आपकी अटेम्प्ट करती है टेम्पोरल सिंथेसिस। यहाँ देखिए geography में जब हम पढ़ते हैं तो हम क्या देखते हैं कि जो प्रेजेंट वर्ल्ड है हमारे पास is being perceived as a global village, कि हम वर्ल्ड को एक ही एंटिटी मानते हैं। वर्ल्ड को हम जो अलग-अलग कंट्रीज हैं उनको अलग-अलग नहीं मानते हैं geography में, बट पूरे वर्ल्ड को एक ही एंटिटी मानते हैं और हम उसको ऐसे ही पढ़ते हैं। क्योंकि यहाँ देखिए जो डिस्टेंसेज है वो हमारे रिड्यूस हो गए by better means of transportation, accessibility increase हो गई है, ऑडियो विजुअल मीडिया है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, उससे भी हमारे पास डाटाबेस एनरिच हो गया है। टेक्नोलॉजी ने हमारे पास हम मॉनिटर कर सकते हैं नेचुरल फिनोमिनाज को, as well as economic and social parameters को भी हमें देख सकते हैं। तो इस वजह से हम कहते हैं geography क्या है, एक इंटीग्रेटिंग डिसिप्लिन है और उसका इंटरफेस है with numerous natural and social sciences. अब हम यहाँ पे नेचुरल और social sciences भी हमने मैंने आपको पढ़ाया था, और geography इन सब चीज़ों को जो आपने मैंने अभी आपको चीज़ें पढ़ाई हैं, इन सब सब्जेक्ट्स को क्या करती है, इंटीग्रेट करती है और हमें बताती है कि अर्थ एक ही एंटिटी है, एज अ होल एक ही है, कोई अलग नहीं है, और इसको इंटीग्रेट करके हमें पढ़ाती है। ये देखिए जो इंटीग्रेशन है हमारे पास geography जो इंटीग्रेट करती है उसको हम कुछ एग्जांपल से समझ सकते हैं। This integration can be understood with some examples. यहाँ देखिए हमारे पास जो स्पेशल डेप्थ है आपकी, जैसे हमारे पास माउंटेन्स है, जो हिमालयाज है हमारे पास, वो हमारे पास कंट्री को डिफेंस प्रोवाइड करते हैं नॉर्थ की साइड से। उसके बाद in traditional warfare countries with large size in area gain time at the cost of space. जो लार्ज साइज होता है जिनके पास, वहाँ पे उनको गेनिंग, उनको क्या होता है, फायदा होता है उन कंट्रीज को, बड़ी कंट्रीज को फायदा होता है छोटी कंट्रीज पे जब वॉर हो रहा होता है। और यहाँ देखिए और क्या होता है कि जहाँ पे ओशनिक एक्सपेंस भी ज़्यादा है, जिन कंट्रीज़ का जो ओशनिक एक्सपेंस है वहाँ ज़्यादा होता है तो उन कंट्रीज़ को भी वॉर में क्या होता है, उन कंट्रीज़ को भी वॉर में फ़ायदा होता है। यहाँ देखिए इंडिया में हिमालयाज हैं, हमारे लिए हिमालयाज ने बैरियर्स की तरह एक्ट किया है और हमें प्रोटेक्शन दी है फ्रॉम नॉर्थ से, ठंडी हवाओं से भी हमें दी है और माइग्रेंट्स है जो हमारे पास इन्वेडर्स है सेंट्रल एशिया से भी, उन्हें भी हमें प्रोटेक्ट करता है। हमारा जो सी कोस्ट है वो हमारे पास एनकरेज कर रहा है कि हम कॉन्टैक्ट बनाए people from east and south east Asia, Europe and Africa. Navigation technology से हमारे पास हमने हेल्प, हमारे हेल्प हुआ है सी से और हमने कॉन्टैक्ट बनाया। और ये हमारे पास इंडिया को as they got accessibility, India को एक रास्ता भी देता है दूसरी कंट्री से कॉन्टैक्ट बनाने के लिए जो हमारा सी है।
जो भी आपका ज्योग्राफिकल फिनोमिना होता है वो अंडरगो चेंज विद टाइम। यहाँ देखिए, every geographical phenomena undergoes change through time and can be explain temporarily, और उसको हमको टेम्पोरली एक्सप्लेन कर सकते हैं। जैसे कि देखिए हमारे पास जो क्लाइमेट है, पहले किसी रीजन में आइसेज मिलती थी, तो कुछ टाइम बाद, मतलब कुछ, कुछ मिलियन ईयर्स बाद वहाँ पे आइसेज नहीं मिली है और वहाँ पे हॉट क्लाइमेट हो गया है। अभी देखिए हमारा क्लाइमेट चेंज चल रहा है, कुछ सालों से पचास साठ, पिछले पचास सौ सालों में हमारा क्लाइमेट चेंज हो रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं। तो ये टाइम के साथ साथ हमारे पास ज्योग्राफिकल फिनोमिनाज होते हैं, जो नेचुरल फिनोमिनाज होते हैं वो हमारे पास चेंज करते रहते हैं, एनवायरनमेंट चेंज करता रहता है। द चेंज इन, और ये चेंज किसमें होता है, लैंडफॉर्म्स में चेंज होता है, क्लाइमेट में चेंज होता है, वेजिटेशन भी चेंज करती है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज ऑक्यूपेशन भी चेंज करती है। अब इकोनॉमिक एक्टिविटीज का देख लीजिए, जब हमारे पास प्रिमिटिव सोसाइटीज थी, आदि मानव रहते थे, तो वो क्या करते थे, वो पेड़ पौधों से तोड़ के खाते थे, वो कोई एग्रीकल्चर प्रैक्टिस नहीं करते थे। लेकिन आज के टाइम में हम एग्रीकल्चर प्रैक्टिस कर पा रहे हैं, ग्रेन उगा रहे हैं अपने हिसाब से। और आज के टाइम में एक और देखिए, हम क्या करते हैं, हॉर्टिकल्चर, जहां पे हम वो क्रॉप उस रीजन में, अ, ग्रो कर देते हैं जहां पे उस, अ, क्रॉप का फेवरेबल क्लाइमेट नहीं होता है, वो हम टेक्नोलॉजी की हेल्प से ग्रो कर देते हैं। और ये इकोनॉमिक एक्टिविटीज हमारे पास देखिए ये भी चेंज हो रही है विद टाइम। जैसे हमारे पास जब हमारा इंडिपेंडेंट हुआ था इंडिया, तो उस टाइम पे हमारे जो एग्रीकल्चर में जो बंदे लगे हुए थे पूरी कंट्री के, वो फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट बंदे एग्रीकल्चर में लगे हुए थे। लेकिन जैसे जैसे टाइम बढ़ा, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हुई, तो अब वहां से वो बंदे एग्रीकल्चर को छोड़ के मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज सेक्टर में आ गए हैं और एग्रीकल्चर में बहुत कम रह गए हैं। एंड कल्चरल डेवलपमेंट्स भी होती हैं हमारे पास, have followed a definite historical course, यानी कि टाइम के साथ साथ हिस्टोरिकल कोर्स का मतलब है टाइम के साथ साथ ये चीजें चेंज हुई हैं। और जो बहुत सारे आपके ज्योग्राफिकल फीचर्स हैं वो चेंज होते हैं, दे टेक प्लेस, रिजल्ट होता है वो, अ, बहुत सारे ज्योग्राफिकल फीचर्स आपके चेंज होते हैं from the decision making process by different institutions. देखिए आपके बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस होते हैं, कुछ आपके स्टेट इंस्टीट्यूशंस भी होते हैं, कुछ आपके इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, जो इन ज्योग्राफिकल फीचर्स को जब चेंज होते हैं इनके रिजल्ट में वो डिसीजन प्ले करते हैं, डिसीजन लेते हैं। जैसे कि it is possible to convert time in terms of space, और स्पेस को हम टर्म्स के टाइम की टर्म्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, टाइम को स्पेस की टर्म में और स्पेस को टाइम की टर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल लेके बताता हूँ। एग्जाम्पल देखिए, कोई लोकेशन है ए और वो दूर है, ए कितनी दूर है, 1500 किलोमीटर दूर है बी से, ठीक है। It can also be said that A is two hours away. उस हम पंद्रह, पंद्रह सौ जो किलोमीटर का डिस्टेंस है उसे हम ऐसे भी कह सकते हैं कि ए जो है वो दो घंटे दूर है किससे, बी से, अगर हम ट्रेवल करते हैं प्लेन से, या फिर ए बी से 17 घंटे, 17 घंटे दूर है अगर हम ट्रेवल करते हैं किससे, फास्ट मूविंग ट्रेन से। It is for this reason कि time is the integral part of geographical studies. इसी वजह से जो टाइम है हमारे पास वो ज्योग्राफिकल स्टडीज का इंटीग्रल पार्ट है। अब हम पढ़ेंगे physical geography and natural sciences कि geography हमारे पास natural sciences से कैसे रिलेटेड है। यहाँ देखिए जो आपकी ट्रेडिशनल physical geography है इज लिंक्ड विद जियोलॉजी, वो जियोलॉजी से रिलेटेड है, यानी कि आपका study of landforms, meteorology, study of climate, hydrology, water के बारे में, पेडोलॉजी, सॉइल के बारे में, and thus geomorphology, climatology, oceanography, ये सब हम पढ़ने वाले हैं। Geomorphology, climatology, oceanography and soil geography, ये सब हम आने वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। इनका एक वेरी क्लोज, इनका एक क्लोज लिंक है with the natural sciences geography का। और इसके बाद Biogeography है, वो भी हमारे पास क्लोजली रिलेटेड है to botany, zoology and ecology. Botany मैंने आपको बताया था कि प्लांट की साइंस होती है, एनिमल आपका स्टडी ऑफ जूलॉजी आपका स्टडी ऑफ एनिमल्स होती है। तो ये जो आपकी physical geography है वो रिलेटेड है हमारे पास natural science से और एक इंटीग्रेटिंग डिसिप्लिन बनाती है। यहाँ देखिए आपका geography is very much linked with the study of astronomical locations and deals with latitudes and longitudes. अगर ये देखो लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स क्या होते हैं, आपके नंबर्स ही तो होते हैं, तो ये आपके एस्ट्रोनॉमिकल लोकेशन आपके नंबर्स ही तो पता चलता है लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड से, तो ये आपका geography इनसे भी रिलेटेड है। जो अर्थ है आपकी शेप क्या है, अब अर्थ की शेप क्या है, जियोइड पे। अगर हम उस अर्थ की शेप को मैप पे दिखाते हैं तो मैप पे अर्थ की शेप को दिखाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है ना फ्रेंड्स, इसलिए हम टू डी फिगर में दिखाते हैं। और इसको हम क्या कहते हैं, यहाँ देखिए ये जो आपको कैटोग्राफिक, कैटोग्राफी है, कैटोग्राफी क्या होता है, मैप बनाना। और मैप बनाना हमारे पास basic tool, basic tool of the geographer is a map, जिसपे हम आपके लैंडफॉर्म्स दिखा पाते हैं, आपका लैंड दिखा पाते हैं, कॉन्टिनेंट्स, कंट्रीज, डिफरेंट स्टेट्स आपको दिखा पाते हैं। तो मैप एक, मैप एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है geography में, और कैटोग्राफी बोलते हैं आर्ट ऑफ मैप मेकिंग। अब हम एक टॉपिक पढ़ेंगे geography एंड social science. यहाँ देखिए जो आपका फिलोसफी होती है वो आपके रूट्स प्रोवाइड करती है to a discipline and in the process of its evolution. हमारे पास बहुत सारी जोग्राफिकल थॉट्स हैं, कुछ हमारे पास जो जोग्राफर्स थे उन्होंने हमें बताया है, उन्होंने फिलोसफी से एक्सप्लेन किया है geography को कि geography ऐसी होनी चाहिए थी, ये होना चाहिए, उन्होंने सबने अपने अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग कहा है। यहाँ पे देखिए कि जितने भी हमारे पास ऑल द social sciences, अब हम सोशल साइंस के बारे में पढ़ने वाले हैं कि जितने भी हमारे पास सोशल साइंस है, पहले हमने natural science के बारे में पढ़ा था कि वो geography में कैसे हम natural science को पढ़ते हैं। अब हम सोशल साइंस के बारे में पढ़ेंगे कि सोशियोलॉजी है, जैसे हमारे पास हम स्टडी करते हैं कम्युनिटीज़ की, जो ह्यूमन कम्युनिटीज़ है, ह्यूमन सोसाइटीज़, हम उनकी स्टडी करते हैं। पॉलिटिकल साइंस में हम पीपल को देखते हैं, पीपल को पढ़ते हैं एज अ पॉलिटिकल यूनिट, हम स्टेट्स के बारे में पढ़ते हैं, पॉलिटिक्स के बारे में पढ़ते हैं। इकोनॉमिक्स में हम पढ़ते हैं प्रोडक्शन कंजम्पशन के बारे में, डेमोग्राफी में हम पढ़ते हैं पॉपुलेशन के बारे में, और ये study demography study different aspects of the social reality. तो जो हमारे पास natural sciences और social sciences है, geography इन सबको इंटीग्रेट करके एक डिसिप्लिन बना लेता है, और हमें फिर geography से पता लगता है कि कैसे ये सारे सब्जेक्ट्स को मिला के हम geography से पढ़ते हैं। ये देखिए जो जो मैंने अभी आपको बताया है वो मैं आपको अभी पढ़ा देता हूँ कि जो कोर कोर कंसर्न है पॉलिटिकल साइंस की वो टेरिटरी है, पीपल है, सॉवरेनिटी है, वाइल पॉलिटिकल geography जो इंटरेस्टेड है इन स्टडी ऑफ स्टेट्स है, as well as special units, as well as people and their political behaviour है। और जो आपकी इकोनॉमिक्स है वो डील करती है with basic attributes of the economy. Economy में आपका प्रोडक्शन आता है, कंजम्पशन आता है, एक्सचेंज आता है, और ये सारी चीज़ें आती हैं। Each of these attributes has also special aspects है, और ये इनका यहाँ पे रोल आया था इकोनॉमिक geography में to study special aspects of production distribution वगैरह। ऐसे ही पॉपुलेशन geography आपका डिसिप्लिन ऑफ डेमोग्राफी में का होता है। ये देखिए इस फिगर में आपको geography का रिलेशन बताया गया है अदर डिसिप्लिन से, दूसरे सब्जेक्ट से geography का रिलेशन आपको बताया गया है। यहाँ से देखिए geography का रिलेशन क्या है, हाइड्रोलॉजी से, मीटरोलॉजी से, पेडोलॉजी से, बॉटनी से, जूलॉजी से, इकोलॉजी से, ये सब हम आने वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। तो फिर कल्चरल geography आपका एंथ्रोपोलॉजी बोलते हैं, जोग्राफिकल थॉट्स है आपका, मैथ्स है, एस्ट्रोनॉमी है, ये हम लैटिट्यूड वगैरह लॉन्गिट्यूड में यूज करते हैं, जियोलॉजी है, इकोनॉमिक्स है, डेमोग्राफी है, पॉलिटिकल geography है, आपका हिस्टोरिकल geography है, आपका सोशल geography है। इन सबसे रिलेशन बताया गया है, एक बार देख लीजिएगा कौन कौन से सब्जेक्ट है, बस ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है। फ्रेंड्स अब हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे Branches ऑफ geography. यहाँ देखते हैं कि geography की कौन सी कौन सी ब्रांचेस होती हैं। हमने पढ़ा है कि मेजर अप्रोच, जो हमारे पास मेजर अप्रोच है to study geography have been, दो अप्रोचेज है हमारे पास, पहली है सिस्टमेटिक और दूसरी है हमारे पास Regional geography. ये दोनों अप्रोचेज हम देख लेते हैं एक बार कि जो सिस्टमेटिक अप्रोच है ये आपको किसने इंट्रोड्यूस की थी, ये आपकी इंट्रोड्यूस की थी अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने। ये याद रखना कि सिस्टमेटिक अप्रोच जो हमारे पास geography की है वो अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने की, और जो हमारे पास दूसरी अप्रोच है Regional अप्रोच, Regional अप्रोच हमारे पास कार्ल रिटर ने स्टार्ट की। ये देखो सिस्टमेटिक अप्रोच में क्या होता है, पहले सिस्टमेटिक अप्रोच समझ लीजिए। यहाँ पे क्या होता है कि कोई फिनोमिना है studied world over as a whole and then identification of typologies and special pattern is done. इस सिस्टमेटिक अप्रोच में क्या होता है, पूरे वर्ल्ड को एक यूनिट की तरह लिया जाता है, पूरे वर्ल्ड को साथ में पढ़ा जाता है, पूरे वर्ल्ड के जो भी फीचर्स हैं उनको साथ में पढ़ेंगे, फिर उन फीचर्स को हम क्या करते हैं, फिनोमिनाज को साथ में पढ़ा, पहले तो एज अ होल पूरे वर्ल्ड को साथ में लेके एज अ होल पढ़ा, फिर उनको आइडेंटिफाई करते हैं, उनके जो टाइप्स हैं उनको आइडेंटिफाई करते हैं कि कौन से माउंटेन्स हैं, कौन से क्या चीज़ें हैं, और फिर उसका स्पेशल पैटर्न किया जाता है। स्पेशल पैटर्न मतलब उनके शेप, साइज, लोकेशन, ये सब किया जाता है, लेकिन हम सबको एक साथ में लेके स्टार्ट करके चलते हैं। इधर एक एग्जाम्पल भी मैं आपके यहाँ पे दे देता हूँ कि अगर किसी को is one is interested in studying natural vegetation पढ़नी है किसी को, तो study will be done at the world level. पूरे वर्ल्ड की नेचुरल वेजिटेशन, पूरे वर्ल्ड की वेजिटेशन हम पढ़ेंगे पहले स्टेप में, फिर उसके बाद उन वेजिटेशन को डिवाइड करेंगे according to their variations, such as equatorial rain forest हमने डिवाइड किया, सॉफ्टवुड कोनिकल फॉरेस्ट डिवाइड किया, जहां जहां हमें सॉफ्टवुड कोनिकल फॉरेस्ट मिलेंगे उसको एक टाइप में रखेंगे, इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट जहां जहां हमको मिलेंगे उसको दूसरे टाइप में रखेंगे, मानसून फॉरेस्ट हमें जहां जहां मिलेंगे उसको अलग रखेंगे। फिर इनको ऐसे आइडेंटिफाई किया जाएगा, डिस्कस किया जाएगा और इसको डिलिमिटेड किया जाएगा कि कहाँ लोकेशन है, क्या शेप है, क्या साइज है, फिर उसको ऐसे किया जाता है इस अप्रोच में। और दे देखिए हमारे पास Regional अप्रोच है, दूसरी अप्रोच जो कि हमारे पास कार्ल रिटर ने दी थी। इस Regional अप्रोच में हम क्या करते हैं, जो वर्ल्ड को पहले, सबसे पहले हम वर्ल्ड को एज अ होल नहीं कर, होल नहीं पढ़ते हैं, वर्ल्ड को एज अ होल स्टडी नहीं करते हैं, वर्ल्ड को हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे Regional अप्रोच में डिफरेंट रीजन्स में। इस वर्ल्ड को हमने डिवाइड कर दिया है डिफरेंट रीजन्स में at different hierarchical levels, and then all the geographical phenomena in a particular region are studies. इसमें जो भी ज्योग्राफिकल फिनोमिनाज होते हैं रीजन वाइज हम पढ़ते हैं कि एक रीजन में कोई भी ज्योग्राफिकल फिनोमिना पहले उसे पढ़ेंगे, फिर दूसरे रीजन को जो हमने वर्ल्ड को रीजन्स में डिवाइड किया है उनमें जो जो भी फिनोमिनाज हैं वो हम रीजन वाइज पढ़ते हैं। पहले एक रीजन के पढ़ लिए, फिर दूसरे रीजन के पढ़ लिए, फिर उनको इंटर रिलेट करते हैं। ये जो रीजन्स हैं जो हमारे पास यहाँ पे वर्ल्ड को हम इन रीजन्स में डिवाइड करते हैं, ये नेचुरल भी हो सकते हैं, यानी कि नेचुरल फीचर्स भी हम पढ़ सकते हैं, जैसे कि माउंटेन्स हो गई, डेजर्ट्स हो गए, वो भी कर सकते हैं। ये पॉलिटिकल भी हो सकते हैं, जैसे स्टेट वाइज भी हो सकते हैं। ये हमारे पास डेजिग्नेटेड और डेजिग्नेटेड रीजन्स भी हो सकते हैं। हम कैसे भी इसको डिवाइड कर सकते हैं।
ये देखिए एक और इंपॉर्टेंट टर्म है आपका geography में Dualism. Dualism का मत हो, मतलब होता है दो थ्योरीज। Dualism का क्या मतलब होता है? दो थ्योरीज, कि कुछ ज्योग्राफर्स का कहना कुछ था और कुछ ज्योग्राफर्स का उससे कुछ मानना नहीं था, उनका कहना कुछ था। मतभेद, जब दो बातों के बीच में मतभेद आए उसको हम Dualism बोलते हैं, दो थ्योरीज। तो यहाँ देखिए earlier scholars laid emphasis on physical geography. जो हमारे पुराने स्कॉलर्स थे उन्होंने Physical Geography पे एम्फेसिस ले किया, यानी कि पुराने ज्योग्राफर्स का कहना था कि जो हमारे पास Physical Geography है, यानी कि जो हम फीचर्स पढ़ रहे हैं अर्थ पे, माउंटेन्स पढ़ रहे हैं, रिवर्स पढ़ रहे हैं और लैंड पढ़ रहे हैं, ओशन पढ़ रहे हैं, कॉन्टिनेंट्स पढ़ रहे हैं, कि वही असली Geography है, Physical Geography ही असली Geography है, जो फीचर्स हैं उसी को हम असली Geography कहते हैं। बट बाद में क्या हुआ, कुछ और ज्योग्राफर्स आए, दूसरी थ्योरी आई, उन्होंने कहा कि ह्यूमन बींग्स भी इंटीग्रल पार्ट है अर्थ के सरफेस के। Human beings are an integral part of the earth surface, they are part and parcel of nature. वो भी नेचर, वो भी नेचर के ही पार्ट है, वो भी नेचर से रिलेटेड है। उन्होंने भी human beings have also contributed to their cultural development, उन्होंने भी नेचर की डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट किया। कैसे? बाय कल्चरल डेवलपमेंट में। दस डेवलप्ड Human Geography. उसके बाद जब ज्योग्राफर्स ने ये कहा तो उसके बाद हमारे पास क्या आई? Human Geography I with emphasis on human activities. तो Human Geography ने क्या कहा कि ह्यूमन एक्टिविटीज पे एम्फेसिस किया Human Geography ने। उनकी जो सोशल और कल्चरल वेरी एक्टिविटीज होती हैं उनमें जो वेरिएशन होता है Human Geography उस पर आपका फोकस करती है। और ये Dualism क्या है, यहाँ पे मतभेद कहाँ है, physical geography versus human geography में है। कुछ ज्योग्राफर्स कहते हैं आपका Physical Geography पढ़ना ही आपका खाली Geography होता है, कुछ ज्योग्राफर कहते हैं नहीं, Physical Geography के साथ साथ हमें Human Geography भी पढ़नी चाहिए, Human Geography ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसे हम Dualism कहते हैं। यहाँ देखिए हम पढ़ते हैं Branches of Geography, ये है हमारे पास सिस्टमेटिक अप्रोच के बेस पे। पहला है देखो, पहला देखो हमारे पास जियोमॉर्फोलॉजी है, दूसरा क्लाइमेटोलॉजी है। जियोमॉर्फोलॉजी में हम लैंडफॉर्म्स के बारे में पढ़ते हैं, उनका एवोल्यूशन वगैरह। क्लाइमेटोलॉजी में हम एटमॉस्फेयर, वेदर, क्लाइमेट के बारे में पढ़ते हैं। हाइड्रोलॉजी में हम ओशन, रिवर, वाटर वगैरह के बारे में पढ़ते हैं। फिर फ्रेंड्स उसके बारे बाद हम सॉइल Geography के बारे में पढ़ते हैं। यहाँ देखिए फिर आता है हमारे पास Human Geography की Human Geography में क्या क्या Branches हैं। पहला है कि सोशल एंड कल्चरल Geography है, फिर दूसरा है हमारे पास पॉपुलेशन एंड सेटलमेंट Geography. जो ये Branches है ना वो सब हम पढ़ेंगे इलेवन ट्वेल्थ के ncert में सारी Branches दी हुई हैं और बताया हुआ है। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं कि पॉपुलेशन और सेटलमेंट Geography में क्या आता है। तो पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन आती है, ग्रोथ आती है, density, sex ratio, occupational structure, ये सारी चीजें हम पॉपुलेशन Geography में पढ़ते हैं फ्रेंड्स। फिर उसके बाद हम और क्या पढ़ते हैं इन, इन Branches में, हम पढ़ते हैं इकोनॉमिक Geography पढ़ते हैं। इकोनॉमिक का आपको पता ही है, इंडस्ट्री है, टूरिज्म है, ट्रांसपोर्ट, इंफ्रास्ट्रक्चर है। फिर हम हिस्टोरिकल Geography पढ़ते हैं। हिस्टोरिकल में भी आपको पता ही है, हिस्टोरिकल फीचर्स पढ़ते हैं और हिस्ट्री आपकी टाइम के साथ से चलती है, टेम्पोरल चेंज के हिसाब से चलती है। ये देखिए इस फिगर में आपको कुछ Branches of Geography दी हुई हैं जो मैंने आपको पढ़ाया। यहाँ इस फिगर में देख लीजिएगा, ये कार्टोग्राफी भी मैंने आपको बताया, कार्टोग्राफी मैप मेकिंग टेक्निक होती है। फिर फील्ड सर्वे मेथड्स होते हैं, आपके क्वांटिटेटिव कुछ टेक्निक्स होते हैं जिससे हम Geography के बारे में पढ़ते हैं। उसके बाद हमारे पास ज्योग्राफिक इन्फॉर्मेशन सिस्टम आता है। ये हमारे पास एक टेक्नोलॉजिकल एडवांस सिस्टम है जो कि हम Geography के बारे में पढ़ने के लिए यूज करते हैं। ये GPS global positioning system, satellite system है, ये भी पता है, इससे हम लैंडफॉर्म्स के बारे में और बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानकारी लेते हैं। ये एल भी इन सिस्टम्स की तरह एक सिस्टम है।
जो कि हम Geography के बारे Geography के बारे में जानकारी लेने के लिए इन सिस्टम्स को यूज़ करते हैं और इनके बाद हमें इन सिस्टम्स को यूज़ करने के बाद हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है और हम उन्हें पढ़ते हैं। यहाँ देखिए, ये आपको यहाँ पे एक इंटरफेस Biogeography मिला होगा। ये आपको इंटरफेस Biogeography क्या है, ये इंटरफेस क्या है, ये Biogeography को आप इन्होंने इंटरफेस क्यों लिया है? ये इंटरफेस लिया है इन्होंने आपका पहला तो आपका Physical Geography के बीच में, दूसरा आपका इन्होंने इंटरफेस लिया है आपका Human Geography के बीच में। देखिए यहाँ पे आपकी Physical Geography है, ये आपकी Human Geography है, Biogeography को आपने इंटरफेस लिया है। ये बताता है कि जो फिजिकल और Human Geography में जो हमारा लिंक है वो बहुत सही है। ये हमारे पास लिंक को बताता है, link between human and physical geography, क्योंकि जो प्लांट और एनिमल्स हैं वो दोनों के लिए ही इंपॉर्टेंट है, अर्थ के लिए भी और ह्यूमंस के लिए भी। अर्थ को वो हमारे पास एनवायरमेंट अच्छा रखते हैं, अर्थ का, अर्थ को रीजनरेट करते रहते हैं अर्थ के एनवायरमेंट को प्लांट्स, और ह्यूमंस को क्या देते हैं प्लांट्स और एनिमल्स, ह्यूमंस के लिए फूड की तरह करते हैं। तो इसलिए Biogeography को हमने एज अ इंटरफेस रखा है। ये देखिए फ्रेंड्स, फिर आपकी आती है आपकी पॉलिटिकल Geography आती है, फिर आपकी Biogeography हम यहाँ देख रहे हैं। Biogeography में आपका क्या आता है, इंटरफेस है ये between physical geography and human geography. Biogeography में आपकी प्लांट की प्लांट Geography आती है जिसको हम बॉटनी बोलते हैं। उसके बाद इसमें क्या आता है, फिर जूलॉजी आती है। जूलॉजी को हम यहाँ देखिए, ये आपकी जू Geography आती है। इस जूलॉजी में हम एनिमल्स पढ़ते हैं। फिर आपका इकोलॉजी इकोसिस्टम है, फिर एनवायरमेंटल Geography है आपकी, ये एनवायरमेंटल Geography भी हम पढ़ते हैं। ये कोई बस ये हम ये सारी चीज़ें हम Geography की आने वाली बुक्स में पढ़ते हैं और ये इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है यहाँ अभी एक्सप्लेन करना, ये आगे जाके एक्सप्लेन करूँगा। ये देखिए हमारे इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है जो कि है हमारे पास physical geography and its importance. Physical geography का Importance क्या होता है, यहाँ देखिए Branches ऑफ Geography हैं, ये रीजनल अप्रोच पे आपकी ब्रांचेस दी हुई हैं। रीजनल स्टडीज एरिया की होती है, रीजनल डेवलपमेंट, फिर इन type macro micro meso हम स्टडी करते हैं, फिर रीजनल एनालिसिस है, रीजनल प्लानिंग है, यहाँ पे हम रूरल प्लानिंग करते हैं, टाउन की और अर्बन प्लानिंग करते हैं। यहाँ देखिए Physical Geography का क्या Importance है। Physical Geography हमारे पास क्या क्या इंक्लूड करती है। Physical Geography हमारे पास इंक्लूड करती है स्टडी ऑफ लिथोस्फीयर। लिथोस्फीयर में आपका लैंडफॉर्म्स, ड्रेनेज, फिजियोग्राफी आती है। एटमॉस्फेयर में आपको पता है क्या क्या आता है, एटमॉस्फेयर की स्टडी होती है। हाइड्रोस्फीयर में वाटर से रिलेटेड आता है। बायोस्फीयर में आपका आता है लाइफ फॉर्म्स आते हैं including human beings and micro organisms and their sustaining mechanism आता है। फूड चेन आती है, ecological parameters and ecological balance आते हैं। यहाँ देखिए आपके सॉइल जो है are formed through the process of pedogenesis. Pedogenesis को बोलते हैं हम जब जब हमारे पास फॉर्मेशन ऑफ सॉइल उसको बोलते हैं, साइंटिफिक स्टडी करते हैं अगर हम फॉर्मेशन ऑफ सॉइल की, उसको पेडोजेनेसिस बोलते हैं। और इस सॉइल की फॉर्मेशन किसके ऊपर डिपेंड करती है, ये डिपेंड करती है अब तो मतलब parent material, rock, climate, biological activity and time, इन सबके ऊपर डिपेंड करती है। देखिए और Importance देखिए Physical Geography का, जो हमारे पास लैंडफॉर्म्स होती है हमारे पास यहाँ landforms provide the base on which human activities are located. ये हमारे पास अर्थ वो है जहाँ पे हम सारी एक्टिविटीज हमारी होती हैं। जैसे कि जो हमारे पास अर्थ पे प्लेन्स होते हैं वो हम एग्रीकल्चर के लिए यूटिलाइज करते हैं। प्लेटूज हमारे फॉरेस्ट देते हैं, हमें मिनरल्स देते हैं। माउंटेन्स हमारे पास पेस्चर्स देती हैं जो हम भेड़ बकरी अपने चराते हैं।
फॉरेस्ट टूरिस्ट स्पॉट देती है हमारे पास and sources of rivers providing water. Mountain हमें माउंटेन्स हमें रिवर्स भी प्रोवाइड करती हैं जहाँ से कि हमारे पास फ्रेश वाटर आता है। To lowlands and climate हमारे पास इन्फ्लुएंस करता है हमारे हाउस टाइप्स को, क्लोथिंग को, फूड हैबिट्स को। क्लाइमेट के अकॉर्डिंग हम अपना घर बनाते हैं, कपड़े पहनते हैं और खाना खाते हैं। गर्मी में ज़्यादा गर्म नहीं खाएँगे, सर्दी में गर्म खाते हैं। The climate has a profound effect on vegetation. Climate का एक प्रोफाउंड इफेक्ट होता है वेजिटेशन पे। जैसे कि हमारे पास जम्मू कश्मीर में हमें चीर पाइन के फॉरेस्ट भी मिलते हैं, ठीक है, एल्पाइन फॉरेस्ट मिलते हैं। और अगर हम आप यूपी में चले जाते हैं, यानी कि राजस्थान में चले जाते हैं जहाँ पे डेजर्ट एरिया है, वहाँ पे आपको कीकर बबूल के फॉरेस्ट मिलेंगे, कीकर बबूल के ट्रीज मिलते हैं हमारे पास। क्रॉपिंग पैटर्न भी आपका अलग होता है, वो क्लाइमेट भी डिपेंड करता है, लाइव स्टॉक्स भी आपके क्लाइमेट पर डिपेंड करते हैं, फार्मिंग भी आपके अकॉर्डिंग टू क्लाइमेट होती है और कुछ इंडस्ट्रीज भी हम क्लाइमेट के अकॉर्डिंग लगाते हैं। कुछ जैसे कॉटन की इंडस्ट्री है वो हम वहीं लगाएँगे जहाँ पे कॉटन के लिए फेवरेबल क्लाइमेट होगा। Human beings have developed technologies which modified climatic element in a restricted space such as air conditioners and coolers. मैंने आपको पहले ही बताया था कि हमने कूलर और एयर, एयर कंडीशनर्स एसीज बना लिए हैं जो कि हमारे पास किससे बचाते हैं, हमें गर्मी से बचाते हैं। फिर टेम्परेचर और जो प्रेसिपिटेशन होता है हमारे पास इंश्योर करती है डेंसिटी ऑफ फॉरेस्ट की, घन जहाँ पे सही टेम्परेचर होगा और प्रेसिपिटेशन यानी कि बारिश ज़्यादा होगी वहाँ पे डेंसिटी ऑफ फॉरेस्ट ज़्यादा होगी और क्वालिटी ऑफ ग्रासलैंड्स अच्छी होगी। इंडिया में क्या होता है, इंडिया में आपको पता है इंडिया में माउंटेन रेनफॉल होती है और जब इंडिया में माउंटेन रेनफॉल होगी तभी एग्रीकल्चर आपका रिदम में आता है, मोशन में आता है, तभी हमारी कई इंडिया में बहुत सारी ऐसी अनइरिगेटेड जगह हैं जहाँ पे हमारे पास मानसून से ही बुवाई होती है। ये देखिए प्रेसिपिटेशन रिचार्ज करता है आपका ग्राउंड वाटर को, एक्वीफर्स को भर देता है। जो आपके एक्वीफर्स क्या होते हैं, जो रॉक कंटेन करते हैं आपका वाटर, जो वाटर टेबल मेंटेन करते हैं, वो रॉक्स को एक्वीफर्स कहा जाता है। फिर वाटर एग्रीकल्चर के लिए प्रोवाइड करता है। हम ओशंस पढ़ते हैं, ओशंस क्या है, स्टोर हाउस ऑफ रिसोर्सेज है हमारे पास, फिश वगैरह देते हैं हमें। और ओशंस हमारे बहुत सारे मिनरल रिसोर्सेज में रिच होते हैं। यहाँ देखिए हमने ऐसी बहुत सारी टेक्नोलॉजी डेवलप कर ली है जहाँ पर हम ओशन से मैग्नीज नोड्यूल्स निकाल सकते हैं। ये हमारे रेयर अर्थ मेटल्स होते हैं कुछ, वो रेयर अर्थ मेटल्स भी हम एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए अभी हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है। मैग्नीज नोड्यूल्स निकाल लेते हैं। सॉइल क्या है हमारे पास, रिन्यूएबल रिसोर्स है, चलता रहता है। Fertility of soil is both naturally determined and culturally induced. Humans भी सॉइल की फर्टिलिटी लो कर देते हैं। ज़्यादा आप अगर आप फर्टिलाइजर्स यूज कर देते हो, सॉइल को ज़्यादा कल्टीवेट करते हो, तो सॉइल की जो फर्टिलिटी है, बार बार बहुत सारी क्रॉप्स उगा देते हो, सॉइल की फर्टिलिटी क्या हो जाती है, वो डिग्रेड हो जाती है। यहाँ पे देखिए रिचर्ड हार्टस्टोन ने और एक हेटनर ने दो आपके geography की डेफिनेशंस दी हैं। पहला हार्टस्टोन क्या कहता है, geography is concerned with the description and explanation of the areal differentiation of the earth surface. Hartshorne कहता है कि geography कंसर्न्ड है डिस्क्रिप्शन के लिए, यानी कि जो अर्थ पे जो जो भी फीचर्स है उन्हें डिस्क्राइब करना है geography में और उनको एक्सप्लेन करना है ऑफ द एरियल डिफरेंशिएशन, यानी कि जो आपकी रीजन वाइज, रीजन वाइज यूनिकनेस है, जो आपकी फीचर्स की यूनिकनेस है, उसको भी डिस्क्राइब करना है, जो आपके अर्थ सरफेस पे ये सारे फीचर्स हैं उनको डिस्क्राइब करना है। हार्टनर कहता है कि geography स्टडी करती है differences of the phenomena usually related in different part of the earth surface, जो कि आपके डिफरेंट रीजन्स में, डिफरेंट पार्ट्स में आपको अलग-अलग फिनोमिना मिलते हैं, अलग-अलग फीचर्स मिलते हैं। तो geography को स्टडी करना चाहिए उनके डिफरेंसेस कि उन फिनोमिना में जो आपको अलग-अलग पार्ट में मिलते हैं उनके बीच में क्या डिफरेंस है, तो ये geography स्टडी करती है, हेटनर ये कहता है।
एक चीज़ तो देखिए फ्रेंड्स आप कि जो हमारे पास स्टडी है Physical geography की is emerging as a discipline of evaluating and managing natural resources. हम Physical geography पढ़ते हैं, उससे हम क्या ये क्या एमर्ज कर रही है, ये एक डिसिप्लिन एमर्ज कर रहा है इवेल्युएटिंग, पता करने के लिए कितने नेचुरल रिसोर्सेज हमारे पास हैं, कितने बचे हैं, कितने हमने खर्च किए हैं और कैसे उन नेचुरल रिसोर्सेज को मैनेज किया जाना चाहिए। यहाँ देखिए physical environment provides resources and human beings, हम उन रिसोर्सेज को यूटिलाइज करते हैं। These resources and हम इंश्योर करते हैं their economic and cultural development. हम ह्यूमंस हैं, उन रिसोर्सेज को कभी ज़्यादा यूटिलाइज कर लेते हैं और हम अभी ज़्यादा ही यूटिलाइज कर रहे हैं। तो लास्ट में यहाँ देखिए ये हमारे पास सस्टेनेबल डेवलपमेंट है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है? ऐसा कहा जाता है कि हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो, अ, फ-, फंडा है वो फॉलो करना चाहिए। सस्टेनेबल डेवलपमेंट में क्या होता है कि अर्थ, जितना हम अर्थ से यूटिलाइज करते हैं हम उतना अर्थ को वापस कर पाएं, यानी कि अभी हमें उतना ही अर्थ से लेना चाहिए, उतना ही यूटिलाइज करना चाहिए अर्थ के रिसोर्सेज जितना अर्थ उस टाइम में रीजनरेट कर पा सकती है, और जो बाकी रिसोर्सेज हैं वो हमें आने वाली फ्यूचर जनरेशंस के लिए छोड़ देने चाहिए ताकि उनके लिए भी वो रिसोर्सेज खत्म ना हो जाए। तो फ्रेंड्स ये चैप्टर आपका यहीं पे फिनिश होता है और नेक्स्ट चैप्टर हम करेंगे नेक्स्ट lecture में। तो चलिए tata bye bye take care. और अगर आपको हमारे lecture पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में बताइए आपको ये lecture कैसा लगा।